सर्दियों के मौसम में कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है इनहीं में से एक समस्या है एवरीक एसीट को लेकर इस मौसम में उन लोगों को सबसे ज्यादा परेशानी होती है जिने एवरीक एसीट की समस्या का शामना करना पड़ता है इसलिए जरूरी है कि समय रहते कंट्रोल किया जाए ऐसे में आपकी मदद मेथी कर सकता है सबसे पहले तो हम जानेंगे कि एवरीक एसीट होता क्या है यह एसीट खून में बनने वाला एक रसायन है जो पार्चन प्रेक्रिया के दोरान प्रोटीन के तूटने से बनता है अधिकतर एवरीक एसीट खून में घूल कर केड़नी तक पहुंचता है और वहां से सफाई होने के बाद पेसाब के जरिये पाहा निकल जाता है लेकिन जब शरीर में एवरीक एसीट ज्यादा बनने लगता है या फिर फिल्टर नहीं होता है जिसके कारण एवरीक एसीट जमा होने लगता है जिसके कारण गाउट एक प्रकार का गठिया की इस्थिती उत्पन होने लगती है जो आगे चल कर किर्णी और स्टोन का कारण बनती है तीरी से अगर हम बात करें तो यूरिक एसिट का जो नॉर्मल लेवल होता है वो पूरुष में 3.4 से 7.0 मिलीग्राम देसिमीटर होता है वहीं महिला की बात करें तो 2.4 से 6.0 मिलीग्राम देसिमीटर होता है अब हम जारेंगे कि यूरिक एसिट में मेथी कैसे आखिकार फायदे मत होता है मेथी ताने में भरफूर मात्रा में इसके अलावा इसमें भरफूर मात्रा में फाइबर्श, प्रोटेन, स्टार्च, शूगर, एंटी ऑक्सिडेंट, एंटी सेप्टिक पाया जाता है जो इवरिक एसिट को कंट्रोल करने में मदद करता है ऐसे करें मेथी का शेवर रात को सोने से पहले एक गिलास पाने में एक चमच मेथी दाना भीग हो दे दुसरे दिन शूबा इसका पाने मिला ले इसके अलावा मेथी दानों को अंकुरित करके रोजाना थोड़ा थोड़ा खाए इसको लेकर आपको कुछ ही दिनों में लाफ नजार आने लगेगा निव्स रूम से अमेजिंग वोले की रिपोर्ट सब्सक्राइब तो यूट्यूब चैनल और प्रेस्ट बेल आइकन ते लेटेस्ट अपडेट्स